जी सर नमस्कार, कैसे हैं आप?
जी आप मीडिया भाई को नमस्ते, अपने दर्शकों को प्रणाम नमस्ते। मैं अच्छा हूँ दिलीप जी।
सर भोजपुरी की जो टिपिकल फिल्म बनती है मारा मारी की, डिसुम डिसुम की, और कुछ पारिवारिक जो ऐसे लगते हैं कि ये एक शादी वाली कैसेट है, ऐसी फिल्म से हटकर आप एक ज्वलंत मुद्दे पर फिल्म बना रहे हैं, क्यों सर?
जी पहले मैंने भी बहुत ढिसुम ढिसुम बनाया, बहुत सारे गाने वाली फिल्म बहुत पारिवारिक में वो बनाया, लेकिन हमारे दर्शक भाइयों का ये था कि भोजपुरी में कुछ अलग आना चाहिए, क्योंकि मुझे भी तो फ़ोन आते हैं, मैसेज आते हैं, लोग मुझसे कहते हैं, तो इस तरह ये ज्वलंत मुद्दा आपको दिख रहा है, लेकिन इस फिल्म के अंदर एक डिफरेंट सब्जेक्ट जो है आपको, जो एक देसी सब्जेक्ट होता है हमारे उत्तर भारतीयों के लिए, वो पूरा इसमें जो है Janta Darbar में दिखाया गया है। और ये खाली ज्वलंत नहीं कहा जाएगा इसमें, चूँकि देखिए पोस्टर पे ही लिखा है, सब पढ़ेंगे सब पढ़ेंगे, पढ़े बेटियां बढ़े बेटियां को हमने जो है ध्यान में रखते हुए, और जो हमारा हीरो नक्सल भी बनता है तो क्यों बनता है, किन परिस्थिति से जो है निपटने के लिए फिर वो सरकार की बात सुनता है, ये सब इसमें दिखाया गया है। एक सोशल फिल्म है, मतलब पूरे समाज के लिए एक संदेश देती हुई Janta Darbar है।
तो इस फिल्म के अंदर आपने पूरी फिल्म का निचोड़ ये रखा है कि पढ़े सब पढ़ेंगे सब बढ़ेंगे, ये निचोड़ रखा हुआ है। तो किस तरह के और इसमें क्या-क्या कलाकार हैं, उस थोड़ा उस बारे में बताइए।
जी कलाकार इसमें देखिए मुख्य भूमिका में जो है इसमें है लीड एक्टर जो है मनोज आर पांडे जी हैं, और उनका दो सेट सामने दिख रहा है। तो और दूसरा रोल जो है सेकंड लीड जो किए हैं वो संग्राम सिंह पटेल जी, जो आर्मी के एक सख्त भूमिका में वो हैं। इसमें हीरोइन की बात किया जाए तो चंद्रमुखी मौसम जो है लीड हीरोइन है, सेकंड लीड में सृष्टि उत्तराखंडी, बबली नायक, संजना सिंह का भी एक बहुत स्पेशल सॉन्ग है, और बहुत सारे कलाकार जैसे ब्रजेश त्रिपाठी जी, जय जय सिंह जी, और लोटा तिवारी, जीतू शुक्ला, विजय वर्मा जी, गोविंद कुमार अमिताभ जी जो है, समीर खान, और बहुत सारे ऐसे कलाकार जो है इसमें आ, काम किए हैं।
सर मैं पोस्टर की बात करूँ तो मैं पोस्टर की बात करूँ, अगर पोस्टर देख रहा हूँ तो मैं इसमें क्रूरता देख रहा हूँ, और एक पोस्टर आपका भी देखा था जिसमें आप हथौड़ा लेके कुछ कर रहे थे या मार रहे थे, इतनी क्रूरता इस फिल्म में है।
सत्या पांडे हैं। एकदम वो जो है हथौड़े का बड़ा डिमांड है इस फिल्म में। <laughs> वो हमारे दर्शक भाई जो है फुल जो है उसका एंजॉय करने वाले हैं, क्योंकि जब मैं हथौड़ा लेके निकलता हूँ और क्यों निकलता हूँ और हीरो पे किस तरह का प्रहार है, बहुत ही रोमांचित करेगा हमारे दर्शक भाइयों को। और उसका एक बहुत ये आ रहा है मेरे पास कि ये हथौड़ा वाला एक जो है, इतने सारे चूँकि वायरल हो रहे हैं पोस्टर जो है, उसमें बोले हथौड़ा नहीं दिख रहा है, हमने कहा बस हथौड़ा दिखने वाला है, दो चार दिन में हथौड़ा भी लहराते दिखेगा। बाकी एक क्रूर जो क्या कहा जाए, मैंने ही किया है मुख्य खलनायक का रोल, और दर्शक देखेंगे बहुत मज़ा आएगा फिल्म में।
सर इतनी क्रूरता दिखाया है, सेंसर से कैसे पास कर लिया सर? सेंसर ने इस पर कुछ कट नहीं किया?
नहीं, सेंसर में हमको जो है, हाँ सेंसर का अच्छा किए कि ये बात किए, ये फिल्म इतनी पसंद आई सेंसर में जो है, सारे ऑफिसर जो है बोले कि वाकई आप भोजपुरी में एक डिफरेंस फिल्म लेके आ रहे हैं दर्शक के बीच में, और बिना किसी कट पिट का। जबकि मैं इतना डरा हुआ था कि मेरी फिल्म साउंड है, नक्सल बेस है, बहुत सारे गोला बारूद बम सब दिखाए गए हैं, तो डरा हुआ था मैं कि लुक को लेके और ये सब इतने सारे, लेकिन क्योंकि सिचुएशनल सारी चीज़ें हैं, तो उन लोगों ने कहा कि आप, हाँ हथौड़े की जो बात कर रहे हैं, हथौड़े में उन्होंने कहा कि आप हथौड़ा को ज़्यादा मार रहे हैं जो है, तो लेकिन फिल्म का विषय वस्तु देख के सब खुश हुए और मुझे यूए सर्टिफिकेट दिए बिना किसी कटपिट के।
सर अगर मैं एक्टर मनोज आर पांडे की बात करूं तो डबल सेट का रोल होगा उसका, उनका?
जी ये तो देखिए दर्शक भाई, जब अभी सिनेमा सात तारीख को रिलीज़ होने वाला है 2023 नए साल में, इस नए वर्ष में दर्शक जाएंगे तो दो सेट जो देखेंगे वो दो सेट कैसे बन रहा है, तो दर्शक देख के उसका लुत्फ़ लेंगे तो ज़्यादा अच्छा है। लेकिन है दो सेट है, पर सारा चीज़ सस्पेंस रखा जाए तो बेहतर है।
जसवंत जी ने एक्टिंग करके कितना लुत्फ लिया, कितना मजा लिया, और खास करके विलन बन के?
अब विलेन का तो जानते हैं भैया कि पहले तो पूरी फिल्म में आप जो है कितनी भी क्रूरता कर लो, कितनी भी हदें पार कर लो, लेकिन लास्ट में हीरो जो हाल करता है वो हाल इस विलेन का भी होता है और पब्लिक देखेगी तो उसका अलग ही लुत्फ़ मिलेगा।
सर जब डकैत टाइप की फिल्म होती है तो उसमें आइटम सॉन्ग्स होते हैं, ज़्यादा करके डकैत लोग जो हैं आइटम सॉन्ग्स बहुत पसंद करते हैं, नचाते हैं, कुछ इसमें भी कुछ नचाए हैं आपने?
नहीं, इसमें देखिए मैंने कहा आ, संजना सिंह का जो एक इसमें स्पेशल सॉन्ग है, लेकिन वो आइटम सॉन्ग नहीं है। उसमें क्या है, कुछ ऐसा सिचुएशन है कि हमारा हीरो जो है विलेन को खबरदार करने के लिए आता है, और वो हीरो हीरो हीरोइन सॉन्ग है, देखा जाए वो वो विलेन सॉन्ग नहीं, मतलब कि वो आइटम नहीं, आइटम बहुत हो गया। अब दर्शक चाहते हैं कि कुछ अलग अलग चीज़ें, तो मैंने अलग दिया, वो सिनेमा में दिखेगा, बहुत अच्छा गाना है।
तो संग्राम जी को आपने क्या रोल दिया है? ज़्यादा करके पोस्टर में तो मनोज जी दिखाई दे रहे हैं।
नहीं, ऐसा नहीं है, आप पोस्टर देखिए, एक से एक पोस्टर जो है संग्राम सिंह पटेल जी का भी वायरल हो रहा है, और वो देखिए एक सख्त आर्मी की, आर्मी ऑफिसर की भूमिका में है, और फर्स्ट क्लास उनका भी गाना वाना है, और काफ़ी मज़ा आएगा देख के उनका सीन, क्योंकि एक जिम्मेदार ऑफिसर का रोल उन्होंने किया है।
तो ये सख्त जो ऑफिसर है, इनके साथ कौन हीरोइन है, इनके अपोजिट कौन है?
इनके अपोजिट है बबली नायक जी।
हाँ, बबली नायक जो है बहुत अच्छी आर्टिस्ट वो भी हैं और इन लोग की जोड़ी है जो दर्शकों को काफ़ी पसंद आएगा, उनका गाना भी सीन भी।
और ये दर्शकों तक कब पहुंच रही है सर?
बस आ गया टाइम। ये तो मैंने अभी जो है बताया था पहले कि सात जनवरी जो है 2023 को इसका आगाज़ हो चुका है, पूरी तैयारी है और ये पहले थिएटर में आ रहा है क्योंकि ये थिएट्रिकल फिल्म बनी है, दर्शकों के डिमांड पे एक अच्छा जो है सोशल फिल्म सब लोग जाके बड़े पर्दे पे देखें और उसके बाद में फिर आगे देखें।
जी। सर जनवरी आ रही है, जनवरी में आप रिलीज़ कर रहे हैं और होली भी आने वाला है, तो होली पे कोई गाना नहीं फिल्माया गया?
नहीं, होली का तो इतना बड़ा गिफ्ट दिया हूँ अपने दर्शकों के लिए कि वो मज़ा आ जाएगा एकदम। इतना बढ़िया गाना उसको जो है इसमें सारे जो लिरिक्स राइटर हैं, कवि प्यारे लाल यादव जी हैं, स्वर्गीय श्याम देहाती जी हैं, शेखर मधुर जी हैं, रमेश आर यादव जी हैं, मतलब चार चार लिरिक्स राइटर ने गाने लिखे हैं। लेकिन इसमें जो होली की बात आपने छेड़ी है, आगे होली है वही सब देख के मैं तो नए साल में इसको रिलीज़ कर रहा हूँ ना। मैं नहीं चाहा कि अभी तुरंत जो है पुराने साल में पुराना हो जाए, नए में पूरा नया बजे। और इतना ज़बरदस्त गाना आ रहा है होली का कि हमारे दर्शक उस गाने का खूब लुत्फ़ उठाएंगे।
फाइनली दर्शकों को क्या कुछ बोलना चाहेंगे?
फाइनली दर्शकों से एक अपील है, निवेदन है कि आप सब भाइयों के ही देखने से जो है हमारी हिम्मत बढ़ती है कि हम हम लोग एक अच्छा सिनेमा आप लोग के बीच में लेके आएँ। और हमने देखिए एक डिफरेंस जो है सिनेमा बनाया है, जो एक सोशल फिल्म है। आप अपने बहन बेटियों के माने हम पूरे परिवार के साथ जो है बैठ के देख सकते हैं, माँ बहन बेटी सब लोग हैं साथ में देख के। कहीं एक सीन आपको कोई वल्गर नहीं मिलेगा, ना तो कोई गाना डबल मीनिंग, ना तो किसी तरह का भी ऐसा संवाद है कि मतलब जो शर्मिंदा हमें आपको होना पड़े। तो आप लोग पूरे परिवार के साथ जो है सिनेमा थिएटर में जाके और हम लोग का हौसला बढ़ाइए। इस सिनेमे जो है सिनेमा हॉल में जाना आप लोग का बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये शिकायतें हैं कि अच्छी फिल्में नहीं आ रही, इसलिए हम परिवार के साथ नहीं देखते। लेकिन आप परिवार के साथ जाइए और Janta Darbar को खूब ढेर सारा प्यार आशीर्वाद दीजिए।